नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं news today. दोस्तों, मध्य प्रदेश की बहुत बड़ी खबर आ रही है, फरवरी-मार्च में बजट। बजट में वचन पत्र पर ज़्यादा फोकस, मध्य प्रदेश के सभी लोग लिखें बजट कैसा हो। चलिए देख लेते हैं, लेट्स गो. तो दोस्तों, बजट में वचन पत्र पर ज़्यादा फोकस, वर्ष 2020 और 21 के बजट की तैयारियां, नई योजनाओं पर जोर नहीं। फरवरी-मार्च में होने वाले मध्य प्रदेश विधानसभा के बजट के सत्र में वर्ष 2020-21 के लिए जो बजट कमलनाथ सरकार की ओर से प्रस्तुत होगा, उसमें पुरानी योजनाओं पर कम और वचन पत्र पर ज़्यादा फोकस रहेगा। इसके संकेत मुख्यमंत्री कमलनाथ और वित्त मंत्री तरुण भनोट अधिकारियों को अनुपूरक बजट की तैयारी के दौरान दे चुके हैं। विभागों की ओर से भी जो प्रारंभिक प्रस्ताव वित्त विभाग भेजे गए हैं, उसमें वचन पत्र से जुड़े कामों के लिए प्रावधान प्रस्तावित किए गए हैं। हालांकि इसमें बजट की तय सीमा से ज़्यादा के प्रस्ताव भेजे जाने पर विभाग ने आपत्ति जताते हुए हिदायत भी दे दी है। सूत्रों के मुताबिक 27 दिसंबर तक वित्त विभाग के उप सचिव सभी विभागों के अधिकारियों के साथ बजट प्रस्तावों पर प्रारंभिक चर्चा का दौर पूरा कर लेंगे। इसके बाद वरिष्ठ अधिकारियों के स्तर पर विचार विमर्श का सिलसिला शुरू होगा। बताया जा रहा है कि जिन विभागों की मांग और वित्त विभाग की बजट सीमा में तालमेल नहीं बन पाएगा, उन विभागों के मंत्रियों के साथ वित्त मंत्री की बैठक होगी। सचिवों के साथ बैठक। मुख्य सचिव सुधीर रंजन मोहंती, अपर मुख्य सचिव वित्त अनुराग जैन और पीएस वित्त मनोज गोविल भी सभी विभागों के अवर मुख्य सचिव और प्रमुख सचिवों के साथ बैठक करेंगे। बताया जा रहा है कि 15 जनवरी तक सभी विभागों को वे काम वित्त विभाग को बताने होंगे जिन्हें वे वित्त मंत्री के भाषण में शामिल कराना चाहते हैं। राजस्व जुटाने वाले विभागों के साथ सीएस की बैठक। उधर बजट तैयारियों के बीच मुख्य सचिव सुधीर रंजन मोहंती ने पिछले सप्ताह राजस्व जुटाने वाले सभी विभागों के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक करके स्थिति की समीक्षा की। बताया जा रहा है कि वाणिज्यिक कर विभाग ने भरोसा दिलाया है कि वो तय लक्ष्य लगभग हासिल कर लेगा। परिवहन विभाग भी लक्ष्य के आसपास पहुंच जाएगा। ऊर्जा विभाग ने भी राजस्व की स्थिति दुरुस्त करने की कोशिश तेज कर दी है। तो दोस्तों, इस पर अपने विचार लिखें, सुझाव लिखें। आगे आपको ऐसी लेटेस्ट न्यूज मिलती रहे, इसलिए आप news today जरूर जुड़ें। सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस करके वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।